नमस्कार, The Nagari News में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं प्रियंका माथुर। नामांकन प्रक्रिया पूरी होने के साथ ही Rajasthan में चुनावी तस्वीर साफ हो चुकी है। दोनों ही पार्टी प्रत्याशियों को दिए हुए टिकट पर जीत को लेकर आश्वस्त नजर आ रही है, लेकिन नामांकन के बाद स्पेशल 26 की एक टीम दोनों ही पार्टियों के सामने सीना तानकर खड़ी हो गई है। नाम वापसी तक अगर ये स्पेशल 26 नहीं माने तो Rajasthan की राजनीति की तस्वीर में जो रंग भरी जाएगी वो दोनों ही पार्टियों के सत्ता में आने के सपनों को बदरंग कर सकते हैं। आइए बात करते हैं स्पेशल 26 की। वो 10 बड़े नामों की बात करते हैं जिनको पूरा देश जानता है, जिनके अब बागी बनने के बाद बड़ी पार्टियों के पसीने छूट रहे हैं। इन्हें सबसे पहले नाम आता है झोटवाड़ा से भाजपा के पूर्व प्रत्याशी राजपाल शेखावत का, डीडवाना से यूनुस खान का, शिव से रविंद्र सिंह भाटी का, खंडेला से बंशीधर बाजिया का, बाड़मेर से प्रियंका चौधरी का, झोटवाड़ा से आशु सिंह सूरपुरा का, चित्तौड़गढ़ से चंद्रभान सिंह आक्या का। और अब बात करते हैं Congress के बागी प्रत्याशियों की। इनमें सबसे पहले आते हैं मालपुरा से गोपाल गुर्जर, बांसवाड़ा से हकरू मैडा और नागौर से हबीब उर रहमान। ये वो बड़े चेहरे थे जिन्होंने दोनों पार्टियों को ऐसे झटके दिए हैं जिससे उनकी नींद उड़ गई है। और अब बात करते हैं उन 16 नामों की जो आम जनता के साथ मिलकर बड़े-बड़े दावे खोखले कर सकती है। इसमें नाम आता है सबसे पहले राजगढ़ से Congress के बागी विधायक जौहरी लाल मीणा का, फिर कोटपुतली से BJP के बागी मुकेश गोयल का जो कि निर्दलीय खड़े हो चुके हैं, सुमेरपुर से वसुंधरा समर्थक मदन राठौड़ का, डग से BJP के बागी रामचंद्र सुनेरीवाल का, नोखा से कन्हैयालाल झंवर का, लूणकरण सागर से BJP के बागी प्रभु दयाल सारस्वत का, थाना गाजी से BJP के बागी रोहिताश घांगल का, सांगरिया से BJP के बागी गुलाब सिंहवर का, छाबड़ा से Congress के बागी नरेश मीणा, उनकी पत्नी का निर्दलीय नामांकन भरा जा चुका है। झुंझुनू से BJP के बागी राजेंद्र भांबू का, फिर नाम आता है मारवाड़ जंक्शन से BJP के बागी प्रत्याशी इंद्र सिंह का, सुजानगढ़ से BJP के बागी प्रत्याशी राजेंद्र नायक का, और फिर नाम आता है भीलवाड़ा से BJP के बागी अशोक कोठारी का। सादुल शहर से Congress के बागी ओम बिश्नोई का नाम आता है और उसके बाद में आता है sawaimadhopur से Congress के बागी अजीजुद्दीन आजाद का, और फिर लक्ष्मणगढ़ से भाजपा के बागी अलका शर्मा का नाम आता है। ये वो स्पेशल 26 हैं जो चुनावी समीकरण बिगाड़ कर Rajasthan की राजनीति में नया अध्याय जोड़ सकते हैं। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। नमस्कार।